नबस्कार दोस्तों मैं नजमिल वारी टेक से इटेस मैपका सौर्ट करता हूँ तो आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ CITS से रिलेड़ एक इंपॉर्टेड इंफॉर्मेशन के बारे में ये इनफॉर्मेशन 26 जुलाई 2019 को DGT की तरफ से पब्लिश की गई है इस इनफॉर्मेशन में इनफॉर्म किया गया है CITS कर रहे हैं या CITS कर चुके हैं उनके लिए एक इनफॉर्मेशन जो दी गई है वो बहुत ही अच्छी है इस वीडियो में मैं बात करूँगा CITS के बारे में जैसा कि आप जानते हैं CITS करने के बाद जो CITS ट्रेनी होते थे उन्हें ITI में इस इंस्ट्रक्टर जॉब मिल जाती थी या वो उसके लिए ट्राइग करते थे तो डिजिटी ने पहले जो इन्फर्म किया था उसमें यह कहा गया था जो भी प्राइविट आईटी आई है उसमें 30% इंस्ट्रक्टर होने चाहिए लेकिन अभी जो लेटेश नूज है उसने डिजिटी ने यहां पर इन्फर्म किया है कि अब सभी आईटी आई में 100% CITS इंस्ट्रक्टर होने चाहिए फ़ले ऐसा होता था कि जो भी प्राइविट आईटी आई होते थे उनमें नॉर्मली आईटी आई के जो कंटिडेट्स को एदर इंस्ट्रक्टर रख लिए रहा था था या नॉर्मली कोई भी वह सिर्फ काम चला तो उसकी लेव अप्लीकेबर हो पाते थे उसके अलावा उन्हें कोई और चांस अर्निंग का या जॉब का नहीं हो पाता था लेकिन अभी डीटी ने यहां पर कंफर्म कर दिया है कि प्राइविट आईटी आई में 100% इंस्ट्रक्टर ही होने चाहिए और वहां पर जो भी सीटेश क्वालिफिकेशन एड एसेंशनल फोर डारी क्वर्मेंट ऑफ वोकेशनल इंस्ट्रक्टर इन गौर्वर्मेंट एंड प्राइविट आईटी आई जिम्ट यहां पर बताया किया है कि अब फुली जरूरत होगी प्राइविट आईटी इंस्ट्रक्टर की यानिक इन ने सीटेश क्वालिफिकेशन कंप्लीट की है यहां पर आगे लिखा हुआ है एक्कॉर्डिंग आल स्टेट एंड यूटी डिलिंग इस्किल डवलेमेंट आर रिकुएस्टेट टू रिवाइज रिकॉर्मेंट रूल एंड कंसीडर सी आईटी एस एसेंशनल सब्सक्राइब कर दिया गया है अगर आपके पास हैं तो यह एक अच्छी न्यूज है कंडिडेट के लिए जो कर चुके हैं या फिर कर रहे हैं तो अगर यह आपको वीडियो आपको चलिए लाइक करें कमेर करें शेयर करें और अगर अगर आप हमाँ चलिए पन नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्युक्त